हेलो गाइस, इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि रूटीन सेक्रीफाइस आज था, जहां पर हर तरह के लोगों ने पार्टिसिपेट करा था। दूसरी तरफ शंग फैमिली भी वहां पर पहुंच जाती है और उनको देखकर लोग आपस में बातें करने लगते हैं कि लगता नहीं कि इस बार शैन फैमिली की तरफ से कोई भी पार्टिसिपेट कर रहा है। और यहाँ दूसरी तरफ होस्ट यूजी को मैन शंग जी के नाम से बुलाता है और जैसे कि वो भी रॉयल फैमिली में से एक थी तो वो उन्हें मिनी स्टेज की तरफ जाने को कहता है और इसी के साथ वो सबके सब वहाँ से जाने लगते हैं। जाते जाते वो यांग लिली से पूछते हैं कि इसने इसको दूसरे नाम से क्यों बुलाया, यूजी का नाम तो यूजी है ना। जिस पर लिली कहती है कि यूजी का नाम मैंग नहीं है बल्कि उसकी बड़ी बहन का नाम है और अगर वो उसकी उसी बहन के नाम से बुला रहे तो इसमें कोई भी गलत बात नहीं है। उन दोनों को ऐसा बात करके यूजी को गुस्सा आ जाती है और वो लिली से कहती है कि तुम्हें इस बदतमीज आदमी से बात करने की जरूरत नहीं है और इसे बोलना कि ये नीचे ही रुके, ये मेरे सामने आकर नहीं बैठना चाहिए। और फिर वो वहाँ से गुस्से से निकल जाती है। यानी कि यूजी मुयांग से इसलिए गुस्सा है कि उसने जिद करके रूटीन सेक्रीफाइस में पार्टिसिपेट करने का डिसीजन लिया है और अब वो सबके सब वहाँ से जाने लगते हैं। लिली जाते जाते मुयांग से कहती है कि उसकी बातों का बुरा मत मानना और यहाँ दूसरी तरफ मुयांग भी सोचने लगता है। तभी उसका ब्रेसलेट शाइन होने लगता है जो कि उसे एक वॉल के पीछे इशारा कर रहा था और अब जिस पर मुयांग को लगता है कि जरूर वहाँ पर कुछ ना कुछ चीज है और अब वो अपने आप को रोक भी नहीं पा रहा था। तभी जब वो वहाँ से जा ही रहा था कि बीच में जनरल आ जाते हैं और उससे कहते हैं कि वो यहाँ पर क्या कर रहा है, ऐसी हरकतें मत करो क्योंकि लिंग फैमिली तुम्हें ऊपर से देख रही है। और यहाँ दूसरी तरफ कोंगजू का भाई उससे कहता है कि यह वही लड़का है जिसका नाम मुयांग है और अब जिस पर कोंगजू कहता है कि हाँ यही वो लड़का है, मैं लास्ट टाइम मैंने उसे जाने दिया था बट इस बार मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। और अब वो यहाँ पर शॉन क्वीन को ढूंढने लगता है। दूसरी तरफ हम मुयांग को देखते हैं जो कि जनरल से पूछता है कि क्या उस दीवार के पार ब्लैक जेड वॉल रखा हुआ है, जिस पर जनरल कहता है कि हाँ तुमने सही पहचाना और जिसकी फैमिली रूटीन सेक्रीफाइजर में जीतती है उनका नाम ब्लैक जेड वॉल में लिखा जाता है। जिस पर मुयांग कहता है कि ये सब तो मैं जानता हूँ, यूजी ने मुझे बताया था। और अब यहाँ पर जनरल पीछे मुड़ता है और कहता है कि क्या तुम्हें यूजी ने ये भी बताया कि जेड वॉल में मेरा भी नाम लिखा हुआ है। और उसकी बातों को सुनकर मुयांग हैरान हो जाता है और कहता है कि क्या सच में आपने एक बार रूटीन सेक्रीफाइस जीता था? जिस पर जनरल कहता है कि हाँ बहुत पहले, पर अब रहने दो। और फिर जब वो आपस में बात कर ही रहे होते हैं वहाँ पर एक बंदा आता है और वो जनरल से कहता है कि मैं आपका इंतजार कर रहा था। और अब वो दोनों की दोनों यहाँ पर बातें करने लगते हैं। मुयांग का ब्रेसलेट फिर से उसे ब्लैक जेड वॉल की तरफ अट्रैक्ट करने लगता है जहाँ पर वो अपने आप को चाह कर भी नहीं रोक पाता है। और फिर उसके पास आने के बाद वो कहता है कि मुझे इसे देखने का मन कर रहा है, आखिर ये दिखता कैसे है, इसके लिए मुझे जीतना होगा और मैं जरूर जीतूंगा और वैसे भी मेरे पास तो मेरा ब्रेसलेट भी है ना। और अब उसका ब्रेसलेट फिर से अट्रैक्ट होने लगता है जिस पर वो कहता है कि अभी नहीं। और तभी वो पीछे मुड़ के देखता है जहाँ पर कुछ लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं। क्या तुमने उस लड़के को देखा जो कि शैन फैमिली के साथ आया था? मैंने सुना है उसका नाम मुयांग है। पता नहीं प्रिंसेस को वो लड़का इतना क्यों पसंद है, जब देखो उसे अपने आसपास घुमा के रखती है। मैंने तो ये भी सुना है कि उससे बहुत गंदी वाली बदबू आती है और वो बहुत ज्यादा अगली भी दिखता है। यहाँ पर वो मुयांग की बेइज्जती कर रहे होते हैं और तभी उनमें से एक आदमी कहता है कि शायद मुझे लगता है कि प्रिंसेस का चक्कर उससे चल रहा है, तभी तो वो इतनी जल्दी मियाओ यू से शादी करना नहीं चाहती है। और अब वो वहाँ पर हंस हंस के बातें करने लगते हैं, तभी वो पीछे मुड़ते हैं जहाँ पर मुयांग उनकी बातों को सुन रहा होता है और उनसे कहता है कि क्या हुआ, तुम अचानक से चुप क्यों हो गए? जिस पर वो बात को पलट देते हैं और कहते हैं कि हम तो ये बोल रहे थे कि तुम बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो और लोग बेफालतू में तुम्हारी इतनी ज़्यादा र्यूमर्स फैलाए जा रहे हैं, तुम्हें औरों के बोले हुए र्यूमर्स के बारे में ध्यान नहीं देना चाहिए। मैं तो ये भी चाहता हूँ कि तुम इस बार का रूटीन सेक्रीफाइस जीतो। और अब मुयांग उन दोनों की गर्दन पकड़ लेता है और कहता है कि मैंने सुना तुम क्या बोल रहे थे। और यहाँ पर जब वो आपस में बात कर ही रहे थे तभी साइड में खड़ा एक बंदा कहता है कि तुम इस लड़के से किस बात के लिए डर रहे हो, बोल दो जो तुम बोल रहे थे। और अब मुयांग उसके पास आता है और कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो और कहाँ से आए हो? जिस पर वो लड़का बताता है कि मेरा नाम फू है। मुयांग उसकी बातों को सुनकर कहता है कि मैंने तो सिर्फ तुमसे ये पूछा था कि तुम कहाँ से आए हो, ना कि तुम्हारा नाम। और अब उसकी बातों को सुनकर फू को काफी ज्यादा गुस्सा आती है और अब वो उससे कहता है कि वो तो वक्त ही बताएगा कि हम में से कौन ज्यादा पावरफुल है। और अब वो यहाँ पर लड़ने वाले ही थे, वहाँ पर शॉन क्विंग आ जाती है और उन सबसे कहती है कि तुम सबके सब यहाँ पर क्या कर रहे हो, फेस्टिवल शुरू होने ही वाला है और तुम दोनों यहाँ पर लड़कर अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हो। अब जिस पर उन दोनों को भी ये पॉइंट की बात लगती है और अब यहाँ पर फू मुयांग से कहता है कि वो रूटीन सेक्रीफाइस में पता चलेगा और हारने वाला बंदा टेम्पल ऑफ हेवन से लेकर योंगचंग तक पैदल जाएगा, जिस पर मुयांग कहता है कि ये तो वक्त ही बताएगा। अब यहाँ पर उनके जाने के बाद शॉन क्विंग मुयांग से कहती है कि तुम्हें उनकी बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि वो तो तुम्हारे सामने कुछ भी नहीं है। अब जिस पर मुयांग कहता है कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो, और अब जिस पर शॉन किंग कहती है कि मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए नहीं बल्कि मैं रास्ते से गुजर रही थी, लेकिन मैं तुम्हें ये बताना चाहती हूँ मियाओ यू बहुत ज़्यादा चालाक है और उसने कुछ ना कुछ प्लानिंग तो करी होगी तुम्हें हराने के लिए, तो तुम सावधान रहना। और अब वो वहाँ से चले जाती है और दूसरी तरफ ऊपर मियाओ यू भी वहाँ पर पहुँच जाता है और नीचे मुयांग के पास जनरल आते हैं और उसे कहते हैं कि चलो भी तुम क्या देख रहे हो, मैच शुरू होने वाला है। और अब वो जनरल उसे समझाते हैं कि मुझे कुछ गड़बड़ लगती है, शायद मियाओ यू ने कुछ ना कुछ रूल्स चेंज करे हुए हैं और वो अपने लोगों को कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ देगा जिससे कि वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। यहाँ दूसरी तरफ मियाओ यू यूजी से कहता है कि तुम भी यहाँ पर आई हो, मुझे तो लगा था कि शायद तुम नहीं आओगी, मुझे लगता है कि शायद इस बार भी शन फैमिली हार जाएगी। अब उसकी बातों को सुनकर यूजी कहती है कि मुझे इस पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और वो उसकी बातों को इग्नोर कर देती है। यहाँ पर मियाओ यू होस्ट से रिचुअल शुरू करने के लिए कहता है और यहाँ पर होस्ट सबको बताता है कि एक बार जो बंदा यहाँ पर ट्राई कर देगा उसके बाद कोई भी वापस नहीं आएगा और एक आदमी को सिर्फ उसे एक ही मौका दिया जाएगा। और फिर वो सिपाहियों को ऑर्डर देता है जिस पर वो पर्दे के अंदर रखी हुई रस्सियों को काट देते हैं और वहाँ पर एक फोइनेक्स का मैकेनिज्म होता है। और अब यहाँ पर होस्ट ये भी बताता है कि जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन होगा वो अपनी पावर से इस फोइनेक्स को जितने भी ऊंचे इसके पंख होंगे वो यहाँ का विनर होगा।
और इस पर लोग आपस में बात करने लगते हैं कि इसमें इतना स्पेशल क्या है, इसे तो हम आसानी से कर देंगे। यहाँ दूसरी तरफ़ चंद्र मुयांग को बताते हैं कि इसे इतना ज़्यादा हल्के में मत लो, इसके पीछे भी कोई ना कोई चाल छुपी हुई है। और अब यहाँ पर होस्ट कहता है कि तो सबको यहाँ के रूल्स पता चल चुके हैं तो अब मैं सबसे पहले पर्सन को बुलाने जा रहा हूँ जिसका नाम मुयांग है। और मुयांग अपना नाम सुनकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि वो पहली बार उसमें पार्टिसिपेट कर रहा था। और यहाँ यूजी को भी पता चल जाता है कि ये सब कुछ मियाओ यू ने करा है। चंदर मुयांग से कहते हैं कि मैंने कहा था ना, ये ज़रूर तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ करेंगे, अब जाकर अपना बेस्ट देकर आना। और यहाँ फू भी मुयांग से कहता है कि देखते हैं हम दोनों में से विनर कौन बनेगा, अपनी शर्त याद रखना। यहाँ पर लोग आपस में बातें करने लगते हैं कि ये फ़र्स्ट है, मुझे नहीं लगता कि ये जीत पाएगा। और दूसरी तरफ़ मुयांग यूजी की तरफ़ देखता है जहाँ पर यूजी को भी उसकी बहुत ज़्यादा फिक्र थी। यहाँ मुयांग आगे देखकर कहता है कि मुझे अपना पूरा बेस्ट देना होगा और अपनी पावर से उसके ऊपर एक जोरदार अटैक करता है और वहाँ पर एनर्जी निकलती है। यहाँ पर अंदर मैकेनिज्म स्टार्ट होता है जहाँ पर वो सबके सब शॉक हो जाते हैं क्योंकि उस बर्ड के थोड़े से ही पंख उठे हुए थे जो कि काफी ज्यादा कम थे। उसको देखकर वहाँ पर सबके सब हंसने लग जाते हैं और कहते हैं कि हमें तो पहले से ही पता था ये बहुत ज्यादा कमजोर आदमी है और जब इसके पास पावर्स थे नहीं तो ये फेस्टिवल में आया ही क्यों। और यहाँ मुयांग को भी काफी ज्यादा बुरा लगता है। दूसरी तरफ कोंगजू भी इसको देखकर काफी ज्यादा हंस रहा होता है और कहता है कि तुम्हारा तो सिर्फ और सिर्फ थ्री इंच तक ही हुआ, ये कितनी ज्यादा बेकार बात है। वो यहाँ से सीधा घर क्यों नहीं चले जाता है और जाकर कुछ प्रैक्टिस करके आना यहाँ पर। और वहाँ पर सबके सब मुयांग की काफी ज्यादा इंसल्ट करते हैं, यानी कि वो भी उसे कहता है कि मुझे पहले ही पता था कि तुम हार जाओगे और अब अपना वादा याद रखना। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर ही एंड होता है। इसका नेक्स्ट पार्ट कल आएगा, तब तक के लिए बाय।